कुलू में राजकिय प्रात्मिक शिक्षक संग कुलू का जनरल हौस रविवार को बदाह में हुआ जिसमें प्रात्मिक शिक्षक संग की नई कारेकारणी का चैन किया गया चुनाव में प्रात्मिक शिक्षक संग जिला सोलन के अध्यक्ष रजनी कौशिक ने चुनाव परिवेक्षक की भूमी का निभाई इस तोरान सर्वसेहमती से इंदर सिंग ठाकुर को अध्यक्ष चुना गया कुल्लो में राजकियो प्रात्मिक शिक्षक संग की आम बैठक का आयोजन किया गया इस बैठक में शिक्षक संग की नई कारेकानी का भी चैन किया गया बैठक में सर्वसहमती से इंडर सिंग ठाकुर को अध्यक्ष चुना गया है जबकि वरिष्ट उपाध्यक्ष कुंजला ठाकुर, महासचिव बिहारीलाल परमार, कोशा अध्यक्ष प्रेम महंत को चुना गया महिलाविंग की प्रधान डिपिका शर्मा को बनाया गया है इसे पहले बैठक में वर्ष 2015 से 19 तक के संग के आयवे का विवरन पेश किया गया चुनाव प्रवेक्षक रजनेश ने बताया कि ये कारेकारणी तीन वर्ष के लिए चुनी गई है इस चुनाव में जिलाकुलू के सभी खंडों के अंतरगत प्रधान, महासचिवो, कोशा अध्यक्षव, जिला प्रतिनिध्यों ने हिस्सा लिया ये जो कारेकारणी है जिसमें आज मुझे अफसर विला प्रवेक्षक के रूब में ये कारेकारणी तीन वर्ष के लिए चुनी गई है जिलाकुलू की प्रात्मिक शिक्षक संग की और इसमें जितने भी जिलाकुलू के अंतरगत शिक्षा खंड है नव निर्वाचित अध्यक्ष इन्रिसिंग ने आश्वासन दिया है कि अध्यापकों की जो भी मांगे होगी उन्हें प्रमुक्ता से उठाया जाएगा और उन्हें पूरा करने का हर संभव प्रयास किया जाएगा उन्हें कहा कि कई स्कूल एक ही अध्यापक के सहारे चल रहे हैं और सरकार से मांग की जाएगी कि ऐसे स्कूलों में जल्द ही अध्यापकों की न्युक्ती की जाए सभी इस मंच के माध्यम से अपने सभी पूरी कारिय कारणी के साथ ये आश्वस्त करता हूं कि हम अपने सभी अध्यापकों के जो भी कारिया हैं लंबित पड़े हैं सिटी चैनल के लिए कुलो से दिलीब ठाकुर की रिपोर्ट ये